कि नमस्क्राइब मैं सचिन दूबे आप मेरे साथ देख रहे हैं इंडियन सिटीजन टीवी मीरा भाहिंदर से जुबी लेटेस्ट खबरों को देखने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इंस्ट्राइम और फेस्बुक पेज को लाइक करें सुरिष्टी कॉंप्लेक्स के सेक्टर एक में एक 19 वर्ष के लड़के को उसके ही बिल्डिंग के दो वाच्मेनों ने एक धारदार हत्यार से उसकी हत्या कर दी थी इस मामले को काशी मीरा पुलिस चौकी के अंतरगद दर्ज किया गया था काशी मीरा की पुलिस की टीम ने इस में से उन दो आरोपियों में से एक आरोपी को तीन दिन के बाद गिरफतार कर लिया था लेकिन जो दूसरा आरोपी था उसकी जानकारी काशी मीरा की पुलिस की टीम के पास सही न होने के कारण उस दूसरे आरोपी को दूड़ने में काशी मीरा पुलिस की टीम को थोड़ा वक्त लगा लेकिन आज काशी मीरा की पुलिस की टीम ने उस दूसरे आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया है आईए जानते हैं इस पर काशी मीरा की पुलिस की टीम का क्या कहना है जो दो शुक्रिटी गार्ड थे उनका और वो जो वही सोसेटी में रहने लड़का उनका कुछ अपच में जगड़ा हो रहा था वो भी रात को थोड़ा लेड़ बीड़ आता था तो उसके वज़े से उनसे दोनों में अन्बं थी तो जिस दिन इंसिदेंस वा उज दिन वो तो शुक्रिटी की, ता नाम जाता था वि थे जदिदेंस्ल धार में थी और जईता चड़ेर। एप इज दो कि और एको चेष्ट में ओन नों में से जो अब्यू कर कि जो शुक्रिटी कर नाम बाताएं जाता था उस ने सीधा उसके ओपर 25 जोए तो स्वासल्टीव के लोग जैसे नीचे अगए तब तक यह दोनों भी शिक्रूडी गार्ड थे वाज भाग गए थे उसमें से एक पहला जो गार्ड था उसको तीन दिन के बाद तीन चार दिन के बाद सुभाश पाड़े को हमने अप्राम ब्राइश के मदिस से अरेष्ट क अधर एक बाताया गाया अपहर में लेकिन उसका कोई मोबाइल नंबर नहीं था कुछ्च बिने था तो इसल्ब स्वे उसको इससे बताए कि मेरे को एक जो सुभाश पांडे था उसने बताे अगोड रूश अट तो यह चांग लाए ता यह जो आमित के नाम से तो वहाए ढूं सिंदे दो भी इसे नोकरी चुड़के फिरे उदर क काम पे लगै था तो उसको लए है तो उसका अश्ली नाम अमित कुमार संव रभ है ओोना कि तिवारी तो हमने उसको ऑरेष्म कर लिया है और जो भी कारण की कारवाई व उसको और जियून तक पॉलीश कसलेडी रीम तो उसने दूसरे वाच्पन निए लेक आने वाला था तो उसने दूसरे वाच्पन निए लेक आया तो वह चाकु लेकर बैड़ा था और जैसा ही लड़का आया और गया फिर वापस आया तो उदर बैटने को उसको डाउट आए कि वो मुझे कुछ तो करे गा तो उसने करने पहले इसने उसके उपर हमला बोल दिया जो भी रंजीत कुमार जो है सवरभ वो दो हजार पाच में उसके किलाब जहुब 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 वोष्टे में 307 का मतलब आटेम टू मर्डर का अपेंज रेश्टर था उसको उसको साथ साल की पनिश्मेंट हुई है तो ऐसा ही वो उसका कोई बेक्राउंड मतलब कोई क्रिमिनल रेकॉर्ड नहीं है लेकिन यह जो दूसरा अरोप है जिसने चाकु से लड़को कुमारा वो रंजीत कुमार सवरभ उसका रेकॉर्ड है उसके ओपर मतलब उसके जेल बगके आया है और बाकी काई बहुब लोगी तहके कर रह कि यह जो दूसरा वाला जो अरोप है उसका क्या रोल आताय सामने उसी साब से हम लोग आगे करेंगे आठ जून तक पॉलिस कस्टडी रिमांड है दोनों अरोपी की और फिलाल हमारे कस्टडी में है जो भी विदेंस हम लोग कर रहे है और हमारे पास उपलब्द है यह जो सुबाश पांडे है वह भाग दिन से इढर अपने मिराओड में काम कर रहा है लेकिने सरुब तिवार्जित कुमार सरफ जो है जिसका नम आमित तिवारे बता है वह अमित रंजीत कुमार सरुब तो वह अभी नहीं आया था तीन चार महेने पहले ही और स्वरूडी के पास उदर क्रीकर रहा है ला हम लोग इस जरशास अबी सोसीटी हो भी रिक्वेस्ट आम लोग करना चाहते हैं और शेकर्डी एजेंशी को भी रिक्वेश्ट करना जा है। शिकुर्डी एजेंस तो आपने पैसे के लिए किसी को भी रख सकती है लेकिन सोसाइटी लाखो रुपए पेड करती है उनको तो सोसाइटी ने कम से कम जो भी वाच्मन उनके उदर सिकुर्डी कर रहा है उसका पूरा बायो डाटा सोसाइटी के पास होना चाहिए मोबाइल करता हूं कि जो भी वाच्मन आपके पास काम कर रहे हाला कि वाच्मन के डिली चेंज नहीं होते वही रिपिटेशन नहीं तो उनका सब डाटा शिकुर्डी एजेंटी के पास होता है नहीं होता है वह बिना उसके ही जखके आप अपने पास रखो और कभी भी कुछ ऐसा इ यह अभी जैसा इसमें कुछ भी नहीं था ना स्वासाइटी के पास कुछ है आरोपी का ना शिकुर्डी एजेंशी के पास है बाद में आगे की कारवाय हो जाएगा है बिसकुर्डी का जो लाइसेंस है उसको तो रद कर निकले मैं प्रस्ता बोजने ओलाओ लेकिन लोगों की सकर्ण कररें उनका डाटा सुसार्ड के पास होना चाहिए यह बहुत जरूर है all there कि मेरा वहंदर की जो भी सेक्योरिटी एजदसियां हैं और जो भी स्यांटिहां हैं कि सी भी आदमी को काम पर रखने से पहले उनकी जपने पास ले ले और उन और आपके पास रहने वाले लोग सुरक्षित रह सकें इंडियन सिटीजन टीवी के लिए आजय यादों के साथ सचिन दूगे